मैं हूँ प्रोमीथ और हम हैं एलेक्ट्र के स्टॉल पर जहां पर हीरो ने यह एए ट्वैनिन नाम नहीं है यह अभी अन्वील किये तो इसका कोड़ निम रखा गया है जुकी है एए ट्वैनिन और आप देख सकते हैं काफी सिंपल साथ स्कूटर है एलेक्ट्रिक स्कूटर इसे बाक्रिस बहुत अच्छा लग रहा है काफी अलग सा है सीट्स डीसंत है नॉमल है आगे यहां पर आपको शायद दीगा दी इंडिकेटर्स आए अम होपिंग और पदा नहीं अभी जल नहीं रहा है लेमीडिस चेक स्कूटर तो ओन है ओके नहीं सो दो इंडिकेटर् इसको अफॉर्शनेटली डिस ब्रेक नहीं मिलता है यह थोड़ा लोर वेरेंट है एलेक्टर स्कूटर में अलॉय वियूज मिलते हैं जो कि काफी अच्छे लोग लिग है और एक और और वाक रहा है तक आप देखें इस स्कूटर कैसी लगती है स्कूटर काफी सिंपल सा स this is the switch is but you have an oltd I mean i do not know the switch is L and H जब वाक रहा है तो इसमें रिवर्स का प्य और जर्म प्यक्मोटर है एल गजिस थे लो स्पीड अड्स फार्छ फार्ट यह वाइस्पीड फीड आपका इको मोड और पा इसमें आपका प्रोट मोड अं यह स्का मोट यह है इसका मोटर यह बाइब के लिए काफी अच्छे लगते हैं एक बाक्रइस भी दिया गए इसमें बोला था बहुता लगता है बट कोई बादी पिलिन के लिए काफी कमफुरीबल बाक्रेस्ट है अदर्वाज दूस्तों यह दो स्कूटर है काफी सिंपल है काफी अच्छी है अब इसकी टेक्निकल डीटियल के वारे हम बोलू तो इसको मिलता है एक वन किलोवाट का मोटर तॉप स्कूटर की है 55 किलोमेटर और फुल चार्ज में क्लोसर और 80-85 किलोमेटर यह जा सकती है फुल चार्ज होने में कॉरल में इसकोटर काफी स्कूटर है तो आप बताई कमें में आपको स्कूटर कैसा लगा अगर आपको पसंद आयए प्ली से लाइक करें शेयर को अशाय सोच्विट्राइब आशकन सब्सक्राइब शरू करिएगा एक आपको में पूरा लाइनाप दिखा दूँ आपको this is the AE-75, AE-29, AE-8 and this is the AE-3 वहां पे AE-47 कुछ कुल लुकिंग बाइक्स और सबसे अनोगी तो यह चीज है पुकास मेरे को यह आप हैंगर्स बहुत पसंद है और यह साइकल में देखना मतलब एक बहुत अनुसुल चीज है तो दा वजब आपको वीडियो पसंदा अगर आपको पसंदा आपको पसंदा आपको पी लाइक करिए शेयर करें हमारे सारे स्रोजल में चार्ज को सब्स्राइब जरू करेगा तो के मैं पुम्रीच आटा हूं सीयो नेक्स ताइम